नमस्ते विद्यार्थियों, डॉक्टर कीर्ति की हिंदी की दुनिया में आपका स्वागत है। इस चैनल पर आपको हिंदी के ही नहीं तो मराठी के भी वीडियोस बराबर मिलते रहेंगे। इसके लिए आप मराठी के लिए भी इस चैनल को ज़रूर देखिए। आज हम कक्षा सातवीं इसकी तीसरी कविता माझ्या अंगणात इसकी एक्सप्लेनेशन भी देखने वाले हैं और इसके जितने भी प्रश्नोत्तर है इस पोएम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आंसर्स दिए हुए हैं पूरी बुक में, तो हम उसको भी देखने वाले हैं। यानी एक ही वीडियो में आपको ए टू जेड सब कुछ मिल जाएगा। आइए स्वाध्याय को शुरू कर, पहले एक्सप्लेनेशन को शुरू कर देते हैं और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर से कीजिए, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता। इस बात को हमेशा ध्यान में रखिए। तो लेसन मतलब कविता का नाम है माझ्या अंगणात। <clears throat> माझ्या यानी मेरे और अंगणात यानी आंगन में। आंगन ऐसी जगह जो घर के सामने की जो थोड़ी खुली जगह होती है हमारी बाउंड्री के अंदर की, उसको आंगन कहा जाता है, है ना। तो पहले के घरों में जो है बहुत बड़े बड़े आंगन हुआ करते थे। तो पहले हम इस कविता के शब्दार्थ को देख लेते हैं। माझ्या अंगणात यानी मेरे घर, मेरे आंगन में, मेरे घर के आंगन में, ऐसे। अब पहला हम यहाँ पे देखते हैं शाळवाचे मोती। इसका जो अर्थ है वह है ज्वारीचे दाने और हिंदी में इसको बोलेंगे ज्वार के दाने। जैसे ज्वार, बाजरा, गेहूं ये होते हैं ना, तो इसमें ज्वार के दाने वो कैसे होते हैं, मोती के समान गोल गोल होते हैं ना और सफ़ेद दिखते हैं, इसलिए उसको शाळवाचे मोती ऐसा कहा गया है। आगे का देखते हैं रास। रास यानी क्या होता है, ढीग मराठी में और हिंदी में ढेर। लख चमकदार, दोनों ही भाषा में आपको समझ में आ गया होगा। अंगण, अंगण यानी आंगन। मिजास, तोरा, हिंदी में रुबाब। रानमेवा मराठी रानात पिकणारी फळे और हिंदी में जंगल में पकने वाले फल या जंगल में मिलने वाले फल। शिणणे, शिणणे का मतलब होता है दमणे, थकणे मराठी में और थकान या थकना हिंदी में। आंसू, आंसू यानी डोळ्यातील पाणी और हिंदी में बोले तो अश्रु। माती, माती यानी मिट्टी। गुण्या गोविंदानं यानी प्रेमाने या फिर हिंदी में बोलेंगे प्रेम से।
आगे देखते हैं साय। साय यानी मलाई, जो दूध के ऊपर आई हुई रहती है ना मलाई, वैसे। पाखरो यानी पंछी या पक्षी। टिपती यानी चुगना। अब यहाँ पे टिपती का मतलब वो हिंदी में जो टिपना वगैरह होता है वैसा नहीं है हाँ। यहाँ मराठी में टिपती का मतलब है चुगना। चोच से जो खाते हैं ना पक्षी दाना, तो क्या बोलते हैं हम, दाना चुग रहे हैं, तो मराठी में उसको टिपना बोलते हैं ना, दाने टिपना। घास, अब यहाँ घास यानी वो गवत वाली घास नहीं है, तो घास का मतलब है निवाला या कोर। दिला घेतला यानी देना लेना। वाढतो यानी बढ़ता है। डुले यानी डोलना, लहराना, हिलना डुलना ऐसा। पवड़ा यानी नारंगी रंग का मोती, एक मोती आता है जो कि मतलब नेकलेस में डाला जाता है, मंगलसूत्र में डाला जाता है, उसको बहुत पवित्र और अच्छा माना जाता है, तो उसको पवड़ा बोलते हैं, ठीक है। सांडलं यानी कि गिरना, बिखरना, है ना। जैसे खेतों में जब ज्वार के जो कण कणिस रहते हैं, यानी उसके जो मक्का रहते हैं भुट्टे के समान, वो क्या होते हैं, उसमें से वो दाने जो रहते हैं ज्वार के, वे गिर जाते हैं, तो सांडल ऐसा आपको समझाने के लिए बताया मैंने। अब यहाँ पे हम पोयम देखते हैं, माझ्या अंगणात यानी मेरे आंगन में, मेरे घर के आंगन में। अब यहाँ आपने देखा होगा कि ये जो है एक घर दिखाया गया है यहाँ, ये घर का पूरा सामने का आंगन है। इस आंगन में देखिए यहाँ पे ये जो ढेर लगा हुआ है, इसको जो है रास बोला जाता है, हिप है ना, रास बोला जाता है। और ये जो आपको दोनों जगह पे बिखरे हुए चौकोर चौकोर से ऐसे दिख रहे हैं, ये सब क्या है, रान मेवा है। रान मेवा यानी क्या, जो जंगल में से लाया हुआ, जंगल में हुआ हुआ जो भी फल फूल है वो लेकर आए हैं, उसको जो है थोड़ा सुखाने के लिए आंगन में रखा हुआ है। और ये खेती से निकला हुआ सब यहाँ पे जो है फसल काटने के बाद जो रखा जाता है तो बहुत सारा अनाज निकलता है, तो उसके कैसे ढेर बन जाते हैं ना, हिप बन जाते हैं, उसको मराठी में रास बोलते हैं। अब यहाँ पे आप इस लड़के को देख रहे हैं कि ये लड़का यहाँ पे कुछ खिला रहा है, है ना, पक्षियों को। तो ये पक्षी क्या खा रहे हैं, दाना खा रहे हैं, लेकिन ये इसके पास से क्या गिर रहा है आपको पता है, ऐसे बड़ा बड़ा मक्का जैसा लग रहा है, भुट्टे जैसा दिख रहा है। तो ये जो है ज्वारी और बाजरी के कणिस इसको बोलते हैं मराठी में, यानी इसके अंदर वो दाने लगे हुए होते हैं। तो जो पंछी होते हैं ना उनको बहुत अच्छे लगते हैं, बोलते हैं ना चिड़िया चुग गई खेत, तो चिड़िया ये दाने चुगती है इसके, तो पंछियों को ये दाने बड़े अच्छे लगते हैं, इसलिए उनको ये जो दाने हैं बिखेर के यहाँ पर ये लड़का जो है खिला रहा है। अब ये पोयम मैं आपको दो दो लाइनें मतलब चार चार लाइनें जो है वो लेकर अब इसका जो अर्थ है वो समझाती हूँ। तो माझ्या अंगणात ये जो पोयम है, ये जो कृषक यानी खेती खेती करने वाला, जिसको मराठी में हम शेतकरी बोलते हैं, उसकी खेत में जब फसल पूरी तरीके से तैयार हो गई है, जब आ, मतलब हम देखते हैं कि किसान जो होता है वो खेती बाड़ी में बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, बहुत पसीना बहाता है, है ना? और इतनी मेहनत करने के बाद में जब उसके खेत में बहुत अच्छी फसल होती है, बहुत सारा अनाज उत्पन्न होता है, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और वो उसको अपना आनंद व्यक्त करना है और उसको अपनी खुशी व्यक्त करना है, तो वो इस खुशी को इन शब्दों में यहाँ पर व्यक्त कर रहा है, हमको बता रहा है। ये वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, लेकिन आप ध्यान से देखिएगा ज़रूर, क्योंकि इसी में आपको सब क्वेश्चन आंसर वगैरह सब मिलने वाले हैं। तो गहू शाळवाचं मोती काळ्या रानात सांडलं। वो बोल रहा है कि गेहूं और ज्वार के जो गेहूं और ज्वार जो है मोतियों के समान काळ्या रानात सांडलं, यानी मेरे आ, मिट्टी जो है खेत की वो कैसी है, काली है, है ना? तो उसमें काळ्या रानात, राना रान यानी जंगल होता है, लेकिन यहाँ पे उस खेत को भी ऐसा बोला गया है, ठीक है। तो वो बोल रहे हैं कि गेहूं के दा, दाने और ज्वार के दाने ऐसा लग रहा है जैसे मोती के समान मेरे खेत में सब दूर पड़े हुए हैं, बिखरे हुए हैं। आणि माझ्या अंगणात लख्ख चांदणं पडलं। और जब इतनी सारी फसल तैयार होकर मेरे आंगन में, मेरे घर के आंगन में मैंने उसको इकट्ठा किया है लाकर, है ना, अब यहाँ के बाद में वो मंडी में बेचेगा या साल भर घर पे खाएगा, जो भी, तो मा माझ्या अंगणात लख्ख चांदणं पडलं। जब मैं घर पर लेकर आया वो फसल बैलगाड़ी में भर के, ट्रैक्टर में भर के, तो मेरे आंगन में ऐसा लगने लगा जैसे कि आकाश के सारे तारे उतर आए हों। तारे कैसे होते हैं छोटे छोटे टिमटिमाते हुए, तो वैसे ही ज्वारी के जो दाने हैं वो आकाश में चमकते हुए तारे के समान, यानी धरती आकाश के समान दिख रही है, आंगन आकाश के समान दिख रहा है, और उसमें ये सब जो फसल कट के आई हुई है, तो गेहूं और ज्वार के दाने चांदनी के समान दिखाई दे रहे हैं, ऐसा किसान बोल रहा है। मराठी में देखते हैं। गहू शाळवाचं मोती काळ्या रानात सांडलं आणि माझ्या अंगणात लख्ख चांदणं पडलं। शेतात धान्य पिकल्यावर शेतकरी आनंद व्यक्त करतो आणि म्हणतो की माझ्या काळ्याशार खे शेतामध्ये गव्हाचे आणि ज्वारीचे दाणे जणू मोत्यासारखे पडून आहेत, है ना, पडले आहेत, सांडले आहेत. आणि माझ्या अंगणात त्या मोत्यांचे पांढरे शुभ्र चांदणे पडले आहे. लख्ख चांदणं पडलं, लख्ख याने बहुत चमकदार है ना, पांढरं शुभ्र असं. काळ्या शार मातीतुनी मोती पवळ्याची रास, अंगणात माझ्या डुले रान मेव्याची मिजास. अब जैसे मैंने आपको सारे वर्ड्स के मीनिंग तो दे ही दिए, तो काळ्या शार मातीतून यानी काली काली एकदम काली शार मिट्टी में से मोती पवळ्याची रास, मोतियों की और पवड़ों पवड़े यानी जो ऑरेंज कलर के मोती होते हैं, नारंगी कलर के, उसके ढेर के ढेर निकल रहे हैं। काळ्या शार मातीतूनी मोती पवळ्याची रास, अंगणात माझ्या डुले रान मेव्याची मिजास। यानी मेरे घर के आंगन में खेत में से निकले हुए मोती और पवड़े के ढेर तो लगे हुए ही हैं, साथ ही साथ मेरे आंगन में तो रान मेवे का भी रुबाब है। यानी मेरे आंगन में जंगल के, जंगल में जितने भी प्रकार के जो है मेवे होते हैं, फल होते हैं, कंद होते हैं, वे सब भी मेरे आंगन में उनके भी ढेर लगे हुए हैं और मेरे पूरे घर में इन सारी चीज़ों का मिजाज है। यानी बड़े रुबाब के साथ में ये सारी चीज़ें मेरे घर में जो है आ, मेरे घर में दिख रही हैं। इस इन सारी चीज़ों का एक रुबाब अलग ही मेरे घर में दिखाई दे रहा है। ठीक है, इस तरीके से। तो मराठी में देखते हैं। काळ्या शार मातीतूनी मोती पवळ्याची रास। काळ्या शार मातीतूनी शेतकरी म्हणतो की मोती आणि पवळ्यासारखी धान्याची रास माझ्या दाराशी पडली आहे. अंगणात माझ्या डुले रान मेव्याची मिजास. आणि माझ्या अंगणामध्ये रानातला पिकलेला मेवा किंवा रानातले फळं अगदी रुबाबदार म्हणजे रुबाबाने पडलेले आहेत, डुललेले आहेत. म्हणजे ते ठेवलेत आणि वाऱ्याने ते डुलतात. आगे देखते हैं. दिला घेतला वाढतो रानातला रानमेवा, तुम्ही आम्ही सारे जण गुण्या गोविंदानं खावा. अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रान मेवा होता है, जंगल का मेवा होता है, या जो भी खाने की अच्छी चीज़ें होती हैं, तो कहा गया है कि दिला घेतला वाढतो, यानी देने और लेने से सारी जो मेवा होता है, खाने पीने की अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं, वो बढ़ती हैं। यानी यहाँ पे कितना अच्छा भाव दिखाया गया है कि एक दूसरे को हम सारी चीज़ें देते रहें तो वो जितना देते जाओ उतनी ही बढ़ती जाती है। तुम्ही आम्ही सारे जण गुण्या गोविंदानं खावा। और इसीलिए सबने मिलकर खूब खुशी से और अच्छे से प्रसन्न चित्त होकर इसको खाना चाहिए। गुण्या गोविंदाने यानी मिल बांट कर, है ना, खाना चाहिए। गुण्या गोविंदान का मीनिंग मैंने दिया है नहीं पता नहीं है, तो आप देख लेना। गुण्या गोविंदाने यानी मिलजुल कर। तर इथे कृषक शेतकरी म्हणतो की रानमेवा दिल्या घेतल्याने वाढतो, म्हणून तुम्ही आम्ही सर्वजण मिळून हा रानमेवा खाऊया। अब इसका अर्थ आपको समझ में आया होगा कि लेने देने से कैसे बढ़ता है। तो लेने देने से प्रसन्नता बढ़ती है, खुशी बढ़ती है, चीज़ों को बांटने से वो बढ़ती है, है ना। खुशियों को बांटने से खुशियाँ बढ़ती है और दुखों को बांटने से दुख कम हो जाता है। ये यहाँ पे इसका भाव है। और दूसरी बात, जितनी बीजें दूसरों को दोगे उतने उसके पौधे जो है वो लगेंगे। हर एक के घर से जो है नए नए पौधे तैयार होंगे। आगे बताया गया है, जीव दमतो शिणतो घास भरवते माय, घरामंदी घरट्यात जशी दुधातली साय। यहाँ पे बताया गया है कि जो किसान होता है वो खेत में बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और मेहनत करके बिल्कुल जो है थक जाता है, एकदम ज़्यादा जो है वह टायर्ड फील करता है। दमतो क्षीणतो, ये दोनों चीज़ों का मीनिंग है थक जाना, टायर्ड हो जाना, है ना, थकान हो जाना, ऐसा। घास भरवते माय, लेकिन जब वो खेतों में काम करके घर पर आता है तो जो माँ होती है घर पर आने के बाद वो प्यार से उसको जो है निवाले खिलाती है। घरामंदी घरट्यात जशी दुधातली साय, और ऐसा लगता है जैसे एक छोटे से घर में, घरट्यात, घरटा यानी क्या, तो आपने एक चित्र में देखा ना कि घर के बाजू में जो एक पेड़ लगा हुआ उसके ऊपर जो है चिड़िया का घोंसला टंगा हुआ है, तो घरटा यानी कि छोटा सा घोंसला। तो वो किसान अपने घर को जो है घोंसला बोल रहा है और वो बोल रहा है कि मेरे घर में, इतने छोटे से घर में जो है मेरी माँ कैसी है, जैसे दूध के ऊपर की मलाई, इतनी नरम, इतनी नरम स्वभाव की और दूसरों के दुख में दुखी होने वाली। अगर मैं थक जाऊं तो मुझे देखकर मेरी माँ भी मेरे मेरे लिए जो नहीं वो करने लग जाती है। उसको दूध मतलब जो है प्यार से निवाले खिलाती है ताकि खाना खाने के बाद उसकी थकान जो है वह कम हो जाए। तो यहाँ पे देखते हैं शेतकरी काय शेतकरी काय करतो, शेतकरी शेतामध्ये कष्ट करतो। कष्ट करून तो खूप दमतो, थकतो आणि जेव्हा तो घरी येतो तेव्हा त्याची आई त्याला त्याला काय करते, प्रेमाने भरवते।
आणि म्हणूनच तो म्हणतो की घरामध्ये माझ्या ह्या छोट्याशा घरट्यामध्ये माझी आई कशी आहे, जशी दुधावरची साय, जणू दुधावरची सायच आहे, एकदम मऊ मुलायम. अभी आगे का देखते हैं. अंगणात आज माझ्या दाण टिपती पाखर, दूर उडूनिया जाता आसू येती गालावर. यहाँ पे बोला गया है कि जब फसल कट के घर पर आती है तो वो दाने जो आंगन में पड़े रहते हैं उसको खाने के लिए बहुत सारे पक्षी आते हैं और वे सारे दाने जो है वो खाते रहते हैं, टिपते रहते हैं ना। तो अंगणात आज माझ्या दाण टिपती पाखर, आज मेरे घर में ये जो पंछी है ये आके दाने चुग रहे हैं, इसीलिए इनको देखकर मुझे बड़ा आनंद हो रहा है। मैं इतना खुशी खुश महसूस कर रहा हूँ, प्रसन्न महसूस कर रहा हूँ कि मैं किसी का पेट भरने के लायक हूँ, है ना। और ये पंछी भी मेरी खुशी को दोगुना कर रहे हैं, मेरे द्वारा उगाए गए अन्न को, अनाज को जो है ये खा रहे हैं। कितने खुश ये भी दिख रहे हैं और इसीलिए किसान भी बड़ा खुश है। किसान ये नहीं कहता कि मैंने उगाए हुए जो ये दाने हैं इसको पंछी खाकर बर्बाद कर रहे, नहीं, बल्कि वो खुशी से उनको खिलाता है। तो बोल रहा है अंगणात आज माझ्या दाण टिपती पाखर, दूर उडूनिया जाता आसू येती गालावर। बोले जब ये मेरे पास बहुत ढेर सारा अनाज होता है और ये आके मेरे आंगन में खाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब ये उड़ जाते हैं दूर तब मुझे मेरे गाल पर जो है आंसुओं की धार बहने लग जाती है। यानी यहाँ पे किसान की एक परिस्थिति के बारे में भी बताया गया है कि जब उसके पास बहुत सारा अनाज होता है तो वो देने लेने में विश्वास रखता है, लेकिन जब उसके पास कुछ नहीं होता तो वो बहुत दुखी भी हो जाता है कि उसके पास अभी कुछ नहीं है। तो यहाँ पे किसान जो है वो कितना खुशी से अपने खेत में जो है मेहनत करता है, कितना अच्छा परिश्रम करके इतना जो है धन धान्य जो है वो पैदा करता है। तो यहाँ पे वो बताया गया। अब हम देखते हैं कि किसने लिखी हुई है पोयम, तो लिखी है ज्ञानेश्वर कोळी ने। अब इनका जन्म हुआ है 1956 में। जगणे माझे, आयुष्याच्या वाटेवर, घन दाटलेले, छावणीच्या कविता, आकाश पेलताना हे कविता संग्रह आणि आठवण्यांचा गूळ हा कथा संग्रह प्रसिद्ध आहे। यानी इन्होंने इतना सब लिखा हुआ है। शेतकरी शेतात रात्र दिवस काम करतो। कहता है कि जो किसान है वो दिन रात खेत में काम करता है। जेव्हा त्याच्या शेतात खूप धान्य पिकते, यानी जब उसके खेत में बहुत ज़्यादा अनाज पकता है तेव्हा त्याला खूप आनंद होतो। उस समय वो बहुत खुश होता है, उसको बहुत आनंद होता है। प्रस्तुत कवितेतून शेतकऱ्याच्या मनातील विविध भावनांचे वर्णन कवीने केले आहे। और इस कविता में से उस किसान के मन के कई प्रकार के भावों का वर्णन जो है लेखक ने किया हुआ है। अब हम यहाँ पे इसके प्रश्नोत्तर को देख लेते हैं। तो आपके जो टेक्स्ट बुक है उसके अंदर सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, खालील प्रश्नांची उत्तरे एक दोन वाक्यात लिहा।
इसमें पहला प्रश्न आपको दिया है अ कवीच्या अंगणात कशा कशाची रास पडते। उसमें उत्तर लिखेंगे हम, कवीच्या अंगणात मोती पवळ्याची रास पडते। आ अब यहाँ पे देखते हैं, यानी हिंदी में देख लेते हैं कि कवि के आंगन में किन किन चीज़ों के ढेर बने हुए हैं या पड़े हुए हैं। तो कवि के आंगन में मोती के, पवळे के जो है ढेर पड़े हुए हैं। रानमेवा कुठे उगवला आहे? आ नंबर का प्रश्न है। तो रानमेवा रानात उगवला आहे, यानी रानमेवा यानी जंगली मेवा जो है वो कहाँ उगा हुआ है? तो जंगली मेवा जंगल में, रान में उगा हुआ है। कवीच्या अंगणात पाखरे का येतात? कवि के आंगन में पंछी क्यों आते हैं? तो कवीच्या अंगणात पाखरे दाणे टिपायला येतात। कवि के आंगन में पंछी दाने चुगने आते हैं। आगे देखते हैं प्रश्न दो, खालील अर्थाच्या कवितेतील ओळी शोधा। यानी नीचे दिए हुए जो अर्थ है ब्लैक कलर में, उसके अर्थ वाली इस कविता में कौन सी लाइन है, ओळी यानी लाइन, वो लाइन यहाँ पे लिखो। तो गहू ज्वारीच्या राशीच राशी शेतात पडल्या आहेत। इसके इससे रिलेटेड कौन सी लाइन है? तो गहू शाळवाचं मोती काळ्या रानात सांडलं, ये लाइन है, इसका आंसर है ब्लू वाला, है ना। आ प्रश्न है, काळ्याभोर मातीतून टपोरे दाणेदार असे खूप सारे धान्य पिकते। यानी काली भोर कालीशार मिट्टी में से टपोरे यानी एकदम भरे हुए दानेदार ऐसे खूब सारा धान्य जो है पकता है, वो वो कौन सी लाइन है कविता में? तो काळ्या शार मातीतून मोती पवळ्याची रास। ई प्रश्न है, शेतातून काम करून दमून आल्यावर आई घास भरवते। यानी खेत में काम करके थक कर आने पर माँ जो है वह निवाला खिलाती है। तो उससे संबंधित लाइन है, जीव दमतो क्षीणतो घास भरवते माय. ई प्रश्न है, रानातला रानमेवा एकमेकांना देत घेत आनंदाने खाऊया, ऐसा कौन सी लाइन है? तो वो लाइन है, दिला घेतला वाढतो रानातला रानमेवा तुम्ही आम्ही सारे जण गुण्या गोविंदानं खावा। तर इथे आपला आपले हे प्रश्न कंप्लीट होतात। पुढचे प्रश्न आहे, तुम्ही पाहिलेल्या, प्रश्न तीन, तुम्ही पाहिलेल्या एखाद्या धान्याच्या शेताचे वर्णन थोडक्यात लिहा। यानी तुमने देखे हुए किसी भी अनाज के खेत का वर्णन थोड़े से शब्दों में लिखिए। यानी वो कोई भी अनाज हो सकता है, चाहे वो दालें हों, चाहे वो गेहूं हो, ज्वार हो, बाजरा हो, मक्का हो, तुअर की दाल हो, चाहे वो चने की दाल हो, चाहे वो मटर हो, चाहे किसी भी तरीके का जो धान्य खाने लायक जो चीज़ है उससे रिलेटेड जो भी खेत है अगर आपने देखा हो तो उसका वर्णन कीजिए। तो आंसर में हम लिखेंगे, माझे गाव कोकणात आहे। मेरा गाव कोंकण में है। एकदा मी माझ्या वडिलांसोबत गणपतीच्या वेळी गावी गेलो होतो। एक बार मैं मेरे पिता के साथ में गणपति के समय गांव गया था। अब यहाँ पे देखिए गलती है थोड़ा सा, वडिलांसोबत, यहाँ पे वडिलां है, वडिलांसोबत ये ग काट देना, गणपतीच्या वेळी गावी गेलो होतो, ये न भी यहाँ कट करना है, हाँ, और ऊपर बिंदी लगाना है। तेव्हा आम्ही सकाळी लवकर उठून भात शेती बघायला गेलो। तब हमने, हम जल्दी उठकर, सुबह जल्दी उठकर चावल की खेती देखने के लिए गए। सकाळच्या वाऱ्यात भात शेती खूप छान डोलत होती। सुबह की ठंडी ठंडी हवा में जो भात शेती यानी चावल के खेत बहुत अच्छे डोल रहे थे यानी लहरा रहे थे। भाताचे लोंबे वाऱ्यावर डोलत होते। जिस, अ, अ, मतलब जिसके अंदर, अ, चावल के दाने भरे हुए रहते हैं ना, वो जो छोटे-छोटे गेहूं के बाली के समान, तो उस वो जो है हवा के ऊपर खूब अच्छे लहरा रहे थे, डोल रहे थे इधर से उधर, है ना। हिरवेगार शेत बघून मला खूप खूप आनंद झाला। हरा हरा खेत देखकर मुझे बहुत आनंद हुआ, बहुत खुशी हुई। मी त्यांना हात लावून बघित बघितले। मैंने उस खेत में वो सब जो भी है चावल का पौधा, उसका जो बाली है, उसको हाथ लगा कर देखा। माझ्या वडिलांनी मला सांगितले की हे लोंबे अजून भरलेले नाही। मेरे पिता ने मुझे बताया कि ये जो लोंबे हैं, मतलब कि जो उसकी बालियां हैं, वो अभी भरी हुई नहीं है आणि त्याला पूर्णपणे भरायला एक ते दीड महिना अजून लागेल। और उनको पूरी तरह से भरने में यानी उसमें अच्छे से चावल तैयार होने में एक से डेढ़ महीना और लग जाएगा। आणि त्यानंतर या त्यामधून भात काढला जाईल। और फिर उसके बाद उसमें से, अब ये मधून की जगह क्या लिखना है आपको, त्यामधून, ठीक है, यानी उसमें से, ठीक है, त्यामधून भात काढला जाईल। शेताची इतकी सुंदर रूप बघून मला तिकडून घरी यायची इच्छाच होत नव्हती। यानी खेत की इतनी अच्छा खेत का रूप देख के, हरियाली वगैरह देखकर मुझे वहाँ से घर आने की इच्छा ही नहीं हो रही थी। सकाळचे वातावरण, सूर्योदय आणि सूर्याच्या किरणा जेव्हा त्या शेतावर पडतात त्यात त्याचे सौंदर्य अजून अजून वाढून जाते। यानी सुबह का वातावरण, सूर्योदय और सूर्य की जब किरणें उस खेत पर पड़ती है तो उस खेत का सौंदर्य और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। मला शेतातून घरी यायची इच्छाच होत नव्हती। मुझे खेत में से घर आने की इच्छा ही नहीं हो रही थी। तरीही थोडा वेळ तिथे थांबून आम्ही घरी परतलो। फिर भी थोड़ी देर वहाँ पर रुककर हम घर वापस आ गए। गावातून घरी आल्यावर सुद्धा मी अजून ते शेत विसरलेलो नाही। गांव से घर आने के बाद भी मैं आज भी वह खेत नहीं भूला हूँ। मला ते हुबेहूब आठवतं। मुझे वो जैसा का वैसा अभी भी याद है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है, चर्चा करा सांगा, यानी चर्चा कीजिए और बताइए। क्वेश्चन है, रानमेवा कशाला म्हणतात? अब यहाँ पे कशाला म्हणतात के बाद में क्वेश्चन मार्क है ना, आपके टेक्स्ट बुक में आप देखेंगे तो है यहाँ पे। रानमेव्यात कोणती फळे येतात? वापस से यहाँ पे याविषयी कुटुंबातील व्यक्तींची व्यक्तींसोबत चर्चा करा, व्यक्तींशी चर्चा करा, है ना। ची नहीं, ची की जगह यहाँ पे शी कर देना, ठीक है। व्यक्तींशी चर्चा करा। हम लिखेंगे रानात लागलेल्या फळांना रानमेवा असे म्हणतात। यानी जंगल में लगने वाले फलों को रानमेवा, जंगली मेवा कहा जाता है। रानात लागलेली कंदमूळ यानी जंगल में लगे हुए कंदमूल, कंदमूल आपको मालूम है ना, जो ज़मीन के अंदर लगते हैं उन सब चीज़ों को हम कंदमूल कहते हैं। चाहे वो उसके अंदर फिर जो है स्वीट पटेटो हो गए, है ना, फिर उसके अंदर और बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो ज़मीन के अंदर लगती है, तो वो सारी चीज़ें इसमें आती है रानमेवे में। फळ, बोर, बोर यानी बोर बेर, चारोळी यानी चारोली, जांभूळ यानी जामुन, करवंद यानी करवंदे, हसोळी, तोरणा, आटका, आमटा, आवळा, आवळा यानी आंवला, चिंच यानी इमली, हे सर्वे सर्व प्रकार रानमेव्यात येतात। अब देखो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो है गलती से बहुत कुछ ये हो जाता है। चिंच हे सर्व प्रकार, हे ये हट जाएगा, हे या हे सर्व प्रकार रानमेव्यात, ये फ कट जाएगा यहाँ पे, है ना, रानमेव्यात येतात, फिर ये पूरा कट जाएगा येतात, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा। फिर आगे आएगा रानमेवा मेवापासून कित्येक औषधी तयार होतात, यानी रानमेवा से कितने प्रकार की दवाइयाँ बनाई जाती है। रानमेवा खायला अतिउत्तम असतो, यानी जंगल से मिले हुए जो भी फल होते हैं वो बहुत उत्तम होते हैं। त्याने रोग प्रतिरोधक क्षमता सुद्धा वाढते, उससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी हमारी बढ़ जाती है। हा मेवा एका विशिष्ट ऋतूमध्येच आम्हाला मिळतो, और जंगल से प्राप्त ये सारे फल एक विशिष्ट ऋतु में ही हमको मिलते हैं। कुछ फल सिर्फ वर्षा ऋतु में मिलते हैं, कुछ सिर्फ जो है ग्रीष्म ऋतु में मिलते हैं। म्हणून त्याचे महत्त्व आम्ही समजून घेतले पाहिजे, और इसीलिए हमको उसके महत्व को समझ लेना चाहिए। आणि जंगलतोडी थांबवली थांबवली पाहिजे, और जंगल को तोड़ना काटना ये रोक देना चाहिए, थांबवली पाहिजे ना रोकना चाहिए। कारण आजकल जंगल आजकल जंगलतोडीमुळे रानमेवा हा कमी कमी होत चालला आहे। कारण क्या है कि आजकल जंगल काटने के कारण जो रान मेवा पहले मिला करता था वो अब बहुत ही कम होता जा रहा है। तो यहाँ पे रान मेवा के जितने भी नाम है वो मैंने आपको दिए हुए हैं, आपको और कहीं भी किसी भी वीडियो में नहीं मिलेंगे, इसलिए इसको अच्छे से देखिएगा। आगे का प्रश्न आपको दिया है खेळूया शब्दांशी। तो खेळूया शब्दांशी में अप्रश्न है कंसात दिलेल्या पर्यायातून, यानी जो ऑप्शन दिए हैं, पर्याय दिए हैं, योग्य पर्याय निवडून वाक्य पुन्हा लिहा।
योग्य पर्याय उसमें से ढूंढना है और वाक्य को फिर से लिखना है। तो पहला दिया है काळ्या शार मातीतूनी मोती पवळ्याची। तो यहाँ पे तीन हमको आ, मतलब ऑप्शंस दिए हैं, मिजास, आस और रास। इसमें से जो रास है वो आंसर है, ठीक है। तो पर्याय यानी क्या, तो ऑप्शंस, ठीक है। घरामंदी घरट्यात जशी दुधातली माय साय और जाय, इसमें से साय। कहने का मतलब है कि कविता की पंक्ति को कंप्लीट करो, यही टाइप है ये। दूर उडून या जाता आसू येती गालावर, हमको ऑप्शन दिए गालावर, सारेजण घरट्यात, आंसर होगा हमारा गालावर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, समूह दर्शक शब्दांची यादी तैयार करा। समूह दर्शक यानी ऐसी चीज़ें जो समूह में होती हैं। जैसे आप केले देखेंगे तो केले समूह में होते हैं ना, ग्रुप में, जैसे एक ही इसमें जो है सौ दो सौ केले लग जाते हैं, तो वो कैसा होता है, समूह में होता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जैसे उदाहरण धान्याची रास, यानी बहुत सारा धान्य अनाज अगर इकट्ठा हो तो उसको रास कहा जाता है मराठी में। तो फिर लाकडाची यानी लकड़ी की क्या होती है, लकड़ी का हिंदी में गट्ठर होता है, परंतु लाकडाची मराठी में मोळी, ठीक है, उसको गट्ठर यानी मोळी। केळीचा यानी केले का क्या होता है, हमारे हम लोग केले का जो है आ, क्या बोलते हैं हिंदी में उसको, मैं भूल गई हूँ, और केळीचा मराठी में क्या बोलते हैं उसको, लोंगर किंवा घड़, ठीक है, हिंदी में भी घड़ बोलते हैं हम। मुलांचा, मुलांचा क्या यानी बच्चों का, लड़कों का क्या होता है, छोटे बच्चों का, आ, हम बोलते हैं ना, ये देखो सब बच्चे कैसे इकट्ठे हो गए हैं एक जगह पर, है ना, तो उसको बोलते हैं मराठी में घोड़का। पक्ष्यांचा थवा, पक्षियों का क्या होता है, थवा होता है। प्राण्यांचा कळप आणि द्राक्षांचा घड किंवा घोस, द्राक्ष यानी कि अंगूर, है ना, ग्रैप्स, तो उसका क्या होता है, घड किंवा घोस। आगे देखते हैं ई प्रश्न, खालील शब्दांसाठी शेवट समान असणारी कवितेतील शब्द लिहा। यानी नीचे के शब्द जैसे सांडलं, रास, माय, इनके लिए अंत में समान होने वाले शब्द जो होते हैं कविता के, वैसे लिखो। कविता में से ढूंढो कि उनके जैसे दूसरे शब्द कौन से हैं। तो जैसे सांडलं, उसके जैसा ही समान शब्द है पडलं, एक जैसा प्रोनाउंस लग रहा है ना प्रोनाउंसिएशन। रास, मिजास, राइमिंग साउंड जिसको बोल सकते हैं, माय, साय। ई प्रश्न दिया है खालील शब्दांसाठी प्रमाण भाषेतील शब्द लिहा। खावा, अब जैसे प्रमाण भाषेतील शब्द यानी प्रामाणिक भाषा में जो शब्द है प्रामाणिक रूप से वो बताइए। अब इसमें तो जो है थोड़े से आ, आ, मतलब विदर्भ टाइप के या नगरी टाइप के जो है शब्दों का यूज़ किया गया है। तो खावा यानी कि खा, प्रमाण भाषा में खा बोला जाता है। माय, माय जो है विदर्भ वगैरह में माय वगैरह ऐसे शब्द का यूज़ किया जाता है मराठी में, लेकिन प्रमाण भाषा में बोलेंगे तो आई, है ना। घरामंदी, घरामंदी यानी घरामध्ये, घरामंदी न बोलते हुए फिर अच्छी भाषा में क्या बोला जाएगा प्रमाण भाषा में, घरामध्ये। और आंसू, आंसू न बोलते हुए अश्रु, ठीक है, ऐसा बोला जाएगा प्रमाण भाषा में। उपक्रम, उपक्रम में आपको दिया हुआ है कि तुम, तुमच्या शेत, तुम, एक मिनट, क्या है, तुमच्या परिसरातील एखाद्या अनुभवी, एक मिनट यहाँ से इतना इसको काट लेना है। तुमच्या परिसरातील एखाद्या अनुभवी शेतकऱ्याची तुम्हाला मुलाखत घ्यायची आहे, त्यासाठी प्रश्नावली तयार करा। यानी तुम्हारे परिसर में के, तुम्हारे क्षेत्र में के कोई अनुभवी एक्सपीरियंस जो किसान है उसका तुमको इंटरव्यू लेना है और उसके लिए तुमको एक प्रश्नावली यानी प्रश्नों की एक लिस्ट तैयार करना है, ठीक है। तो आंसर में हम लिखेंगे, पहले तो हमको किसान का नाम मालूम होना चाहिए ना, शेतकरी का, तो हमने उसका नाम रखा है रामनाथ, ठीक है। तो शेतकऱ्याचे नाव रामनाथ। अब प्रश्नावली हमने तैयार की, सात प्रश्न बनाए, आप ज़्यादा प्रश्न भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहला प्रश्न लिया है कि अब यहाँ पे हर जगह स्टार्टिंग में आपको जो है रामनाथ रामनाथ लगा लेना है। जैसे रामनाथ, तुम्ही शेती किती वर्षापासून करता, तो यानी तुम खेती कितने सालों से करते हो, उसका वो जवाब देगा। दूसरा प्रश्न हम पूछेंगे, तुमच्या घरी कोण कोण आहेत, यानी तुम्हारे घर में कौन कौन है। तीसरा प्रश्न, जब वो दूसरे प्रश्न का उत्तर दे देगा तो हम तीसरा प्रश्न करेंगे, तुम्ही व तुमची बायको शेतात किती वाजता जाता, यानी तुम और तुम्हारी पत्नी खेत में कितने बजे चले जाते हैं। उसका जवाब देने के बाद हम उससे चौथा प्रश्न करेंगे, तुम्ही शेत कशाने नांगरता, यानी खेत की जुताई तुम कैसे करते हो, है ना। उसके बाद में पांचवा प्रश्न, उसका उत्तर मिलने का, तुम्ही बी बियाणे कोठून आणता, यानी तुम खेत में डालने के लिए जो बीजें होती है वो कहाँ से लेकर आते हो, इसका उत्तर मिल जाएगा। तब हम छठा प्रश्न पूछेंगे किसान से कि रामनाथ बताइए तुम्हाला बी बियाणे कौन पुरवतो, यानी तुमको बीजे कौन मतलब देता है, कहाँ से तुम प्राप्त करते हो उसको। और सातवां लास्ट प्रश्न है, तुम्ही चांगले पीक घेण्यासाठी क्या काय करता, यानी तुम एक अच्छी फसल तैयार करने के लिए क्या करते हो कि जिससे तुम्हें खूब अनाज जो है खूब मात्रा में तुम्हारे खेत में उत्पन्न हो, उसके लिए तुम क्या करते हो। तो इस तरीके से हमने एक प्रश्नावली तैयार की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है खेळ खेळूया। अब देखिए खेळ खेळूया में आपको क्या दिया, स चा स चा शब्द पंखा पूर्ण करा। अब यहाँ ये जो है ना स स स यहाँ पे दिख रहा है आपको इस लाइन में सारे स स, इनका शब्द पंखा है, यानी ये जो ऐसी डिज़ाइन है ना इससे पंखा बन गया। यानी गर्मी में ऐसे हाथ से ये जो डंडी सी है यहाँ से इसको पकड़ के इसे पंखे जैसा झूलेंगे, है ना, तो गर्मियों में जो है पंखा हाथ से किया जाता है वैसा। तो यहाँ पहले पहले सारे अक्षर जो है स है, एक दो तीन चार पाँच छः सात तक। अब उनसे आ, आगे हमको जो हिंट दिया हुआ है, जैसे हम पज़ल सॉल्व करते हैं ना, बस पज़ल है ये। तो पहला दिया है हमको कि वर्णमालेतील बत्तीसावे अक्षर, तो ये जो है ना वर्णमाला में का बत्तीसावा अक्षर स है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हमको दिया है कि जंगलातील एक भित्रा प्राणी, यानी जंगल में का एक भित्रा यानी डरने वाला, बहुत ज़्यादा डरपोक प्राणी, तो उसको बोलेंगे ससा यानी कि खरगोश। और तीसरा दिया है हमको नेहमी, अच्छा ससा यानी रैबिट है ना, खरगोश, वही मैं सोच रही थी क्या बताना भूल गई। थर्ड है नेहमी, नेहमी यानी यहाँ पे तीसरा सतत, स से कौन सा शब्द बनेगा नेहमी के लिए, तो सतत, ठीक है। नेहमी यानी हमेशा, सतत, कंटिन्यू। एक शीत पेय यानी एक जो ठंडा ठंडा पेय पदार्थ, तो स से शुरू होता है सरबत। अब जैसे हिंदी में शरबत बोला जाता है, लेकिन मराठी में शरबत नहीं बोलते, उसको सरबत बोलते हैं, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है रास्ता, रास्ता को क्या बोलेंगे, सड़क, ठीक है। उसके बाद में उत्सव, उत्सव यानी क्या है यहाँ पे सण, त्योहार है ना, उत्सव यानी त्योहार, और स से शुरू होने वाला मराठी में सण। और फिर सबसे लास्ट हमको दिया ढीग, या शब्दासाठी कवितेत आलेला शब्द, तो कविता में आया हुआ कौन सा शब्द है, यहाँ पे देखिए हमको रा भी दे दिया है लास्ट में, यहाँ हमको रा शब्द भी दे दिया है और हमको स शब्द जो है वो ढूंढ के निकालना है। तो रास, रास यानी ढीग या ढेर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कविता करूया। आपको यहाँ पे तीन सर्कल दिए हुए हैं, एक, दो और तीन। इनके हेडिंग दिए अंगण, सण और तोरण, और ये सारे आजू बाजू के जो है आपके ये शब्द जो है इनको सबको मिलाकर जो है कविता करना है। तो हमने ये पहली कविता बनाई है अंगण वाले में से कि प्रशस्त जो भी इसमें शब्द दिए ना, अब आपको मैं बता देती हूँ पहले कि जो भी इसमें जो शब्द दिए ना, सड़ा, झाड़े, प्रशस्त, घर, खेळ, सण, सारे जण और ये अंगण, इनको मिला के एक कविता तैयार करना है। फिर इनमें यहाँ पे सण, रांगोळी, तोरण, मेळ, आनंद, पुरणपोळी, पाहुणे, दिवाळी, गुढीपाडवा, इसको मिला के दूसरी कविता तैयार करना है। और यहाँ पे तोरण, पाने, फुले, नारळ, दार, सुंदर, रंगी बेरंगी, इसको मिला के हमको तीसरी पोयम तैयार करना है, यानी हमको तीन पोयम यहाँ पे तैयार करना है। तो हमने पहली पोयम अंगण जो शब्द दिया उससे तैयार किए सारे शब्दों को मिलाकर कि प्रशस्त आमचे घर। अब पोयम कैसे होना चाहिए, राइमिंग वर्ड्स होना चाहिए, है ना, वो गाने गीत के समान लगने चाहिए जिसको गाया जा सके। तो प्रशस्त आमचे घर, खेळू खेळू खेळ खेळू घर भर, सण आला दिवाळीचा, अंगणात पडतो सडा, झाडे वेली फुले गच्च गच्च भरून गेले। ठीक है, इस तरह से हमने उसका राइमिंग जमा दिया है। दूसरा जो सर्कल दिया है उसमें दिया है सण, और सण के आजू बाजू जितने भी वर्ड्स हैं उनको मिला के हमने एक कविता बनाई कि दिवाळी आली काढू रांगोळी, खाऊ पुरणपोळी, गुढीपाडवा सण आनंदाचा, तोरणे दारी बांधायचा, खेळी मेळी साखराची लळी, लिंबाची पाने आली पाहुणे। यानी उस दिन गुड़ी पड़वा के दिन जो है घर पर तोरण बंधनवार बांधे जाते हैं और खूब सारे गेम्स रात के समय में खेले जाते हैं। और जो है जो गुड़ी पड़वा पे जो गुड़ी बांधी जाती है उसके ऊपर शक्कर से बनी हुई एक माला समान होती है लड़ी, उसको बांधा जाता है। नीम के पत्ते उसमें लगाए जाते हैं जिसको हमने यहाँ लिम्बाची पाने, और सब एक दूसरे के घर जाते हैं क्योंकि ये नया साल होता है मराठी लोगों का, इसलिए हमने यहाँ पर इस तरीके से यूज़ किया। बाकी तीसरा सर्कल में हमको शब्द दिया है तोरण। तोरण यानी बंधनवार जो दरवाजे पर लगाया जाता है ना, हमने इसका बनाया, इसके आजू बाजू के जो शब्द दिए हैं उनको मिलाकर कि हिरवे हिरवे तोरण दारी, यानी दरवाजे पर हरा हरा तोरण लगाया, सुंदर पाने फूले, उसमें सुंदर पत्ते हैं, सुंदर फूल हैं, नारळाने करूया पूजन, और नारियल से पूजा करेंगे, है ना, रंगी बेरंगी छटा ही शोभे, और आसपास जितनी भी रंग बिरंगी छटा है फूलों की, पत्तियों की, ये इन ये बहुत शोभायमान लग रही है, बहुत अच्छी जो है दिखाई दे रही है। इस तरह से हमने इसकी कविता बनाई है। नेक्स्ट हमारा जो लास्ट में बच जाता है वो यहाँ आपको जो ये ब्लू कलर में दिया हुआ है ना, ये अब हमारा लास्ट है की वरील आकृत्यांमध्ये गोलात दिलेल्या शब्दांशी संबंधित काही शब्द दिलेले आहेत, त्या शब्दांचे निरीक्षण करा। यामध्ये शेवट समान असणारे काही शब्द आहेत, जैसे खेळ, मेळ, नारळ, सण, तोरण, सारेजण, दार, घर, सुंदर। तो इस तरीके से ये तीन जो है ये राइमिंग है, ये तीन राइमिंग है, ये तीन राइमिंग है। अशा शब्दांना यमक जुळणारे शब्द म्हणतात। यानी इसको जो है यमक जुड़ने वाले, इनके एंड मिलने वाले जो है वैसे शब्द कहा जाता है, राइमिंग वर्ड्स इनको कहा सक-, जा सकता है। या शब्दांचा वापर करून आपल्याला लयबद्ध वाक्य तयार करता येतात। यानी इन शब्दों का वापर करके, यूज़ करके हमको लयबद्ध यानी जिसको हम गा सके ऐसे वाक्य यानी सेंटेंस तैयार करते आ सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने ये पोएम तैयार की है इस चीज़ को लेकर, कौन से वाले, फर्स्ट वाले सर्कल को लेकर इनने ये पोएम तैयार की। और हमने जो है ऑलरेडी मैं आपको तीनों अलग-अलग पोएम दे चुकी हूँ, ठीक है, वो मैंने खुद तैयार की है आप लोगों के लिए। तो ऐसे घराभोवती प्रशस्त अंगण जमले तेथे सारे जण, सडा रांगोळी अन तोरण साजरे करतो सगळे सण। याप्रमाणे वरील आकृत्यांमध्ये दिलेल्या इतर शब्दांचा उपयोग करून कवितेच्या ओळी तैयार करा। और इसी प्रकार से जैसे कि यहाँ पे, अ, ये वाली कविता तैयार की गई, इसी प्रकार हमको इसकी और इसकी भी कविता तैयार करना थी। तो हमने क्या किया, ये वाली जो कविता दी थी इसको भी हमने एक नए रूप में अच्छे से अलग तैयार कर लिया। इसके अलावा हमने हमारी दूसरी तैयार की कविता, एक इसकी तैयार कर ली एक हमने और एक इसकी तैयार कर ली। तो इस तरीके से हमारी जो है कविता अच्छे से तैयार हो गई है। तो विद्यार्थियों, आपको ये जो वीडियो है ये कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताइएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिएगा। और अगर कोई भी परेशानी हो तो मुझे बताने के लिए बिल्कुल भी हिचक महसूस मत कीजिएगा। सर्वांना कसा हा व्हिडिओ वाटला आहे मला ते कळवा जरूर, नक्कीच कळवा कमेंट बॉक्समध्ये लिहून।
मिलती हूँ आपसे अच्छा अगला कोई वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्ते।